17 सितंबर 2023 को श्री राम विवाह पंचमी किस प्रकार सिकनी पूजन और व्रत रखने से क्या क्या होता है लाब जानते हैं आचारे राजेंद्र त्रिवे शास्त्री राजगर जहांसी वालों के साथ जैस्त्री राधे जैस्त्री श्याम जैस्त्री राम स्री मते रामे रामा नुजाय नमाहा आईए हम लोग चर्चा करते हैं भगवान स्री राम विवाह उस्सव यानी की विवाह पंचमी के विशाय पर जोत्य सास्त्री की माननेता है 16 दिसंबर 2023 रात्री आठ वच के विश मिर्ट से पंचमी का संयोग बन जाएगा और 17 दिसंबर 2023 रात्री साथ बच के 34 मिर्ट तक यह योग रहेगा तो हम लोग विवाह पंचमी का पर्व कब मनाएं जोत्य सास्त के अनुसार 17 दिसंबर 2023 को ही वईदिक हिंदू सनातन धर्म के माध्यम से शवी लोग भगवान स्री राम माजान की का विवाह उस्सब विवाह पंचमी मनाएं जैसे संसार के लोगों की एनिवर्सरी होती है ठीक उशी प्रकार अईध्यानात अईध्यापती भगवान स्री राम तरेता यूग से लेकर के और आज तक इसका लिकालत है हर वर्स मार्व सीरिश्चुक्ल पक्ष पंचमी को बभाय पंचमी कहा जाता है मानिता है कि आज के दिन जो भी कन्या इधी सुन्दर बर और सुन्दर घर की इक्षा रखती है तो वह है भगवान स्री राम माता जानकी का चित्र सामने रख कर कि या मंदर में जाकर कि उन जानकी बल्लवाय नमा इस वीजबंदर का जब करे भगवान का पूजन अरचन करे उसे मनमान्चित बर एवम घर की प्राप्ती होती है जोते सास्तर के अनुसार आज के दिन भूल करके भी संसार के मनुस्चों को विभाय नहीं करना चाहिए पहले की समय में भी ऐसा ही होता था कि विभाय पंचमी तक कोई विभाय नहीं करता था भगवान स्री राम की विभाय के उत्सब के बाद ही संसार के लोग विभाय प्रारंब करते थे इसलिए आज के दिन जैसे की अईध्या औरुछा आदी आदी तीर्थ छेत्रों में विशेथ उत्सब धुमधाम से मनाया जाता है आप लोग भी अपने घर पर रहे कर बैठकर ही अपने घर के मंदर में भगवान स्री राम जान की लक्षण जी हर्वान जी की आराधना करें उनका पूजन अर्चन करें तो आपको भगवान लक्षमी पती रमा मुकंदम रमा नाम है मा भगवती सीता का और मुकंद माने भगबान स्री राम की कृपा आप लोगों की उपर वरस्ती रहेगी जैस्री राधे जैस्री कृष्णा जैमा पितम रा जैमा वंदवासनी बयाचार राजिन तरवेती सास्त्री राजगर्द छासी